तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल Samrat Academy में। तो दोस्तों मेरा नाम है आकाश स्टूडेंट, इस video में हम बात करने वाले हैं क्लास टेंथ के Math के very very most IMP question के बारे में, जो कि 2021 board exam में सबसे ज़्यादा आने के चांसेस रहेंगे। ठीक है, मैंने इस वीडियो को लाइक रखा है 500 लाइक है। जैसा कि जानते हैं कि मैं video में आप लोगों का एनसीईआरटी एग्जाम्पलर क्वेश्चन बताता हूँ, मॉडल जो क्वेश्चन दिया है यूपी बोर्ड उसमें क्वेश्चन बताता हूँ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो दिया रहता है वो क्वेश्चन बताता हूँ। वो ये जो सारे क्वेश्चन है ये हमेशा रिपीटेड होते हैं, समझ रहे हैं। एनसीईआरटी एग्जाम्पल तो सत्तर परसेंट आते हैं, एनसीईआरटी के एक्सरसाइज में मैं क्वेश्चंस बताता हूँ, मतलब वो क्वेश्चन बताऊंगा जो लाजवाब हो गए, जो कि एग्जाम में आने के बहुत ही ज़्यादा चांस होंगे। ठीक है, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी स्टूडेंट प्रेस कर लीजिए। ठीक है, आज के पहले क्वेश्चन के ऊपर चलते आइए, प्रश्न आप देखते जान जाएंगे कि हाँ ये क्वेश्चन आता है कि नहीं आपकी board exam में। ठीक है, चलिए पहले क्वेश्चन पढ़ते ही जान जाएंगे आप लोग। देखिए कितना मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न मैं लिया हूँ। कह रहा है कि दो अंकों की एक संख्या में, दो अंकों की एक संख्या में अंकों का जो योग है ये वो बारह है, अंकों के स्थान बदलने पर प्राप्त संख्या जो है दी गई संख्या से अठारह अधिक हो जा रही है, संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट यह प्रश्न है। चलिए इसका मैं बहुत ही सरल तरीके से सॉल्यूशन बताने वाला हूँ, तो स्टूडेंट आराम आराम से इसको समझते चलिएगा। ठीक है, अच्छा आप हमको बताइए कि दो अंकों की एक संख्या, दो अंक से मिलकर एक संख्या बन गई है, तो ये बताइए कि क्या हमको दो अंक मालूम है कि यही दो अंक है, चाहे पाँच हो सात है, हैं? कुछ मालूम नहीं ना है कि दो अंक कौन सा है, तो नहीं है तो मानना पड़ेगा। एक चीज़ और है कि दो अंकों में जाहिर सी बात है कि एक इकाई की संख्या होगी और एक दहाई की संख्या होगी कि होगी नहीं, एक इकाई और एक दहाई की संख्या होगी दो अंकों में, तो हमको मानना पड़ेगा। तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग कि माना, देखिए आराम आराम से बताएंगे, आराम से नोट कीजिए। माना संख्या के, माना संख्या के दहाई व इकाई, माना संख्या के दहाई व इकाई, माना संख्या के दहाई व इकाई के अंक जो होंगे, अंक क्रमशः हमें मानना पड़ेगा, क्रमशः मान लेंगे हम यक्स तथा वाई है, यक्स तथा वाई है। जिस प्रकार मैं मान रहा हूँ इसी प्रकार आपको फॉर्मेट लगा के लिखना है। ठीक है, माना संख्या के दहाई व इकाई का अंक क्या मान लेंगे हम, यक्स तथा वाई मान लेंगे। ठीक है, अच्छा तब मैंने इकाई और दहाई की संख्या मैंने यक्स वाई मान लिया। कह रहा है कि दो अंकों की एक संख्या में जो अंकों का योग बारह होना चाहिए, तो ये अंकों है ना, ये भी अंक है ये भी अंक है, इन दोनों अंकों का योग बारह दे रहा है। तो अगर मैं यक्स प्लस वाई दोनों अंक को जोड़ दूं तो कितना आना चाहिए, बारह आना चाहिए। यहाँ से तो एक समीकरण पहले ही प्राप्त हो गया कि दो अंकों का योग बारह आ गया। ठीक है, अब देखिए आप हमको ये बताइए, तब अंकों का बारह योग आ गया। अच्छा अंक आपके दिए हैं यक्स और वाई, ये अंक है, आपको बात समझिए, ये अंक है तो अंक है तो संख्या मैं निकाल सकता हूँ कि नहीं। और संख्या निकालने के लिए क्या होता है कि इकाई में एक का गुणा किया जाता है और दहाई में दस का गुणा किया जाता है, फिर दोनों को जोड़ेंगे तो वो संख्या प्राप्त हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ से हम लिखेंगे इसलिए अभीष्ट संख्या, संख्या निकल जाएगी। इसलिए अभीष्ट संख्या, अभीष्ट संख्या क्या होगी कि जब हम दहाई में दस का गुणा करेंगे तो हो जाएगा दस यक्स और प्लस इकाई में एक का गुणा करेंगे तो हो जाएगा वाई, मतलब दस यक्स प्लस वाई, ये आपका संख्या निकल जाएगा। दो अंकों का यह संख्या निकल गया, ठीक है स्टूडेंट। अब देखिए तब यह संख्या निकल गया। अब कह रहा है कि अंकों के स्थान बदलने पर प्राप्त संख्या, तब लिखेंगे हम लोग अंकों के स्थान, अंकों के स्थान बदलने पर, अंकों के स्थान बदलने पर प्राप्त संख्या। कह रहा है कि अगर अंकों का स्थान बदल जाए, बदल दिया जाए तो संख्या क्या प्राप्त होगी। तो आप ही बताइए, जब यक्स वाई था तो हमें दस यक्स प्लस वाई प्राप्त होता था, अब अंक को चेंज कर दिया जाए, मतलब वाई को पहले कर दिया जाए, यक्स को बाद में कर दिया जाए, तो संख्या क्या हो जाएगी, तब तो दस को गुणा इसमें होने लगेगा, तो ये हो जाएगा दस वाई अब प्लस यक्स। तब अंकों के स्थान बदलेंगे तो संख्या हमारा दस वाई प्लस यक्स प्राप्त हो जाएगा स्टूडेंट, ठीक है। अब देखिए ये प्राप्त हो गया। अब कह रहा था कि जो ये न्यू संख्या प्राप्त हुई है अंकों के स्थान बदलने पे, यह संख्या इस संख्या से अठारह अधिक है। तो ये बताइए कि मैं कहूँगा कि यह पाँच है और ये आठ है, अब मैं कहूँगा इससे यह तीन अधिक है, तो इसे किस प्रकार लिखूंगा, आठ में से पाँच को घटाऊंगा तभी तो हमको अंतर मालूम चलेगा तीन। तो यही चीज़ कह रहा है कि यह संख्या इससे अट्ठारह अधिक है। तो प्रश्न अनुसार, प्रश्न हमको कह रहा था ना, प्रश्न के अनुसार ही तो ये कह रहा था कि इससे अट्ठारह अधिक है। तो प्रश्न अनुसार हम क्या लिखेंगे कि दस वाई प्लस यक्स जो यह संख्या है वह इससे, मतलब इसमें से अगर घटा देंगे दस यक्स प्लस वाई तो हमको मालूम चल जाएगा कितना अंतर आ रहा है, अट्ठारह अंतर आ रहा है। मतलब यह संख्या इससे अट्ठारह अधिक है, तो बड़ी में से छोटी घटाएंगे तभी तो मालूम चलेगा कि अट्ठारह अधिक है, सिंपल। अब देखिए करना हमको यह चीज़ है, ये हो जाएगा दस वाई प्लस यक्स माइनस यह हो जाएगा दस यक्स माइनस गुणा इस प्लस में होता जाएगा माइनस वाई बराबर अट्ठारह स्टूडेंट। अब करना हमको ये चीज़ है कि देखिए सिंपल तरीके से समझिए, दस वाई में से अगर एक वाई घटा दूँ तो ये क्या बच जाएगा, नौ वाई बचेगा कि नहीं, आराम से बचेगा। और दस यक्स देखिए प्लस यक्स और माइनस दस यक्स, ये क्या हो जाएगा माइनस नौ यक्स, ठीक है। दस यक्स में से एक्स घटा, एक्स घटा नौ एक्स बच जाएगा, बराबर यहाँ अट्ठारह बच गया। नौ इसमें भी नौ इसमें भी नौ हम कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा, वाई माइनस एक्स बच जाएगा बराबर अट्ठारह। अब यहाँ से वाई माइनस एक्स निकालूंगा तो अट्ठारह बटे क्या आ जाएगा नौ, कटा दूंगा तो स्टूडेंट क्या हो जाएगा वाई माइनस एक्स बराबर क्या आ जाएगा नौ दूनी के अट्ठारह, दो आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ स्टूडेंट वाई माइनस एक्स बराबर दो आ गया, इसे हम समीकरण क्या मान लेंगे, दूसरा मान लेंगे स्टूडेंट, ठीक है। इसे समीकरण क्या मान लेंगे, दूसरा मान लेंगे। अब देखिए समीकरण पहला यहाँ आपको दिखाई दे रहा है और समीकरण दूसरा यहाँ दिखाई दे रहा है। मैं थोड़ा पेज आपको चेंज कर देता हूँ, पेज इस पेज में, क्योंकि पेज वो भर गया है। तो देखिए दो समीकरण हमको प्राप्त हो गया। पहला हमको प्राप्त था यक्स प्लस वाई बराबर बारह था, यह समीकरण पहला था, और दूसरा जस्ट अभी प्राप्त हुआ है वाई माइनस यक्स बराबर दो, यह समीकरण दूसरा। अब इसका काम खत्म, इसको हटा देते हैं, अब इसी में से काम होगा। अब इन दोनों समीकरणों को क्या करेंगे, जोड़ने पर, तो हम लिखेंगे यहाँ पे कि समीकरण एक व समीकरण दो, समीकरण एक और समीकरण दो को क्या करने पर स्टूडेंट जोड़ने पर। अब दोनों समीकरणों को क्या कर देंगे स्टूडेंट, हम जोड़ देंगे। तब जोड़ेंगे तो आप ही बताइए कि यक्स प्लस वाई बराबर बारह यह समीकरण पहला है और वाई माइनस एक्स बराबर दो यह समीकरण दूसरा है। जोड़ने पर तो चिन्ह परिवर्तित होता नहीं है, तब माइनस एक्स से प्लस एक्स कैंसिल हो गया, अब प्लस वाई प्लस वाई मिलकर दो वाई हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ बारह दो हो जाएगा चौदह स्टूडेंट। यहाँ से वाई का वैल्यू निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, चौदह बटे दो हो जाएगा, कटा देंगे तो वाई बराबर क्या हो जाएगा, दो सात चौदह, वाई बराबर सात आ गया। अच्छा वाई बराबर सात आएगा तो लिख दीजिए वाई बराबर सात का मान किसी समीकरण में रख दीजिए, तो वाई बराबर सात का मान समीकरण किस में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर, किसी में रख सकते हैं, समीकरण एक में रखने पर। समीकरण तब एक में रखेंगे, समीकरण एक उतारना पड़ेगा, तो एक्स प्लस वाई बराबर समीकरण आपका पहला है। तो आप देखिए एक्स को एक्स रहेगा, वाई वाई आ गया तो वाई जगह क्या रखेंगे सात, बराबर हो जाएगा बारह। अब यहाँ से एक्स बराबर निकालेंगे तो बारह और प्लस सात उधर जाएगा तो माइनस सात, तो एक्स बराबर बारह में से सात गया तो पाँच। तो देखिए स्टूडेंट यहाँ पे एक्स बराबर पाँच आ गया और वाई बराबर सात आ गया, ठीक है स्टूडेंट। अब देखिए स्टूडेंट होगा क्या, इसको हम दहाई का अंक माने थे, यक्स को हम किसको दहाई का अंक माने थे, इसको हम इकाई को अंक माने थे, ठीक है। तो दहाई का मतलब कि यक्स और इकाई का मतलब वाई, वो संख्या हम क्या माने थे, यक्स वाई माने थे, ठीक है। तो हमसे पूछा क्या था, वह संख्या ज्ञात कीजिए। क्या पूछा था, वह संख्या। और संख्या हमारे क्या था, अभीष्ट संख्या हम क्या माने थे, देखिए यहाँ पे अभीष्ट संख्या हम क्या माने थे, ऊपर जैसा कि देखें अभीष्ट संख्या ये तो था दस एक्स प्लस वाई, यही तो संख्या माने थे अभीष्ट संख्या। तो सिंपल दस और गुणे एक्स का वैल्यू कितना है भैया पाँच, और प्लस वाई का वैल्यू कितना है सात, तो दस पाँच पचास और प्लस सात जोड़ेंगे तो संतावन, मतलब वो अभीष्ट संख्या क्या हो जाएगी संतावन, जिसका दोनों का योग देखिए जोड़ने पर बारह भी हो रहा है, मतलब कि स्टूडेंट बिल्कुल सही ढंग से सवाल लगा हुआ है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, नो डाउट आपको होगा इस क्वेश्चन में, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा मोस्ट पॉपुलर क्वेश्चन है। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन में पहला क्लियर हो गया होगा स्टूडेंट। लाइक करते रहिए, चैनल पर नए तो फिर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरे की ओर बढ़ चलते हैं स्टूडेंट। चलिए स्टूडेंट देखिए क्वेश्चन नंबर दूसरा आपकी स्क्रीन पे आ गया, जो कि बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट। ये आपका क्वेश्चन देखिए एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कह रहा है कि समीकरण x square plus x plus एक बटे चार बराबर जीरो का हल कीजिए। बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं बता रहा हूँ आप लोगों को, बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो चलिए मैं बताता हूँ इसका सोल्यूशन किस ढंग से होगा, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो कह रहा है कि यक्स स्क्वायर आ प्लस यक्स आ प्लस एक बटे चार आ बराबर जीरो, ठीक है। कह रहा है इसको हल कीजिए। सबसे पहले हम क्या करते हैं कि एक बटे चार को गुणा हम किसमें करेंगे, यक्स स्क्वायर में। आप ही बताइए जब एक बटे चार को गुणा हम यक्स स्क्वायर में करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, एक बटे चार यक्स स्क्वायर आ जाएगा। अब यहाँ पे कंडीशन ये है कि स्टूडेंट <clears throat> गुणा करने पे एक बटे चार एक्स स्क्वायर आना चाहिए और जोड़ने पे क्या आना चाहिए, यक्स आना चाहिए। चलिए कोई ऐसा संख्या बताइए, ठीक है। तो ये ऐसा संख्या क्या हो जाएगा, यही तो हो जाएगा एक बटे दो गुणे एक बटे दो, क्योंकि एक बटे दो में एक बटे दो को गुणा करेंगे तो यह जाएगा ऊपर एक और दो दोनों के चार नीचे आ जाएगा, ठीक है। यही तो कंडीशन बन रहा है, ठीक है। और देखिए इसे जोड़ेंगे तब यक्स क्या कुछ नहीं तो एक छिपा होता है, इसको जोड़ेंगे तो एक भी आ जाएगा, मतलब कि हमारा बिल्कुल कंडीशन इसको जोड़ने पर कितना आएगा, देखिए एक बटे दो और प्लस एक बटे दो जोड़ेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा दो एक प्लस एक, दो बटे दो कट जाएगा तो एक ही तो आ रहा है, मतलब बिल्कुल एकदम सेटिस्फाइड हो रहा है, ठीक है। ये रफ कार्य आपका है। अब करना हमको क्या है, यहाँ पे इसको लगाना तो हम लिखेंगे यक्स स्क्वायर प्लस एक बटे दो है ना, तो लिखेंगे एक बटे दो यक्स और प्लस एक बटे दो यक्स, क्योंकि एक बटे दो यक्स में एक बटे दो यक्स का गुणा करेंगे तो एक बटे चार यक्स स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। और एक बटे दो यक्स में से एक बटे दो यक्स तब इसको जोड़ेंगे तो यक्स अभी आ जाएगा, ठीक है, मतलब सही हो रहा है। आप प्लस एक बटे चार लगा देंगे बराबर जीरो। अब देखिए पेयर बना देंगे, इसका पेयर इसके साथ, इसका पेयर इसके साथ, इसमें भी यक्स है, इसमें भी यक्स है, तो यक्स कॉमन लेंगे तो यहाँ पे बचेगा यक्स और प्लस यहाँ पे बचेगा एक बटे दो बच जाएगा, और प्लस यहाँ पे स्टूडेंट क्या कॉमन ले लिया जाए, यहाँ पे हम लोग ले लेंगे एक बटे दो कॉमन ले लिया जाए स्टूडेंट, एक बटे दो कॉमन लेंगे तो यहाँ से यक्स बच जाएगा, और यहाँ से कॉमन लेंगे तो दो दूनी के चार, यहाँ से एक बटे दो बच जाएगा बराबर जीरो बच जाएगा। अब सिंपली देखिए यक्स प्लस एक बटे दो इसमें भी है, यक्स प्लस एक बटे दो इसमें भी, इसको कॉमन ले लेंगे तो यक्स प्लस एक बटे दो एक ठे में आ जाएगा और एक बच्चे का यक्स प्लस एक बटे दो इसमें बच जाएगा बराबर जीरो, क्योंकि ये वाला इसमें और ये दोनों जोड़ेंगे तो इसमें। अब सिंपली देखिए यक्स प्लस एक बटे दो इसमें भी है, यक्स प्लस एक बटे दो इसमें, गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो यक्स प्लस एक बटे दो का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर हो जाएगा बराबर जीरो आ गया। अब इसमें आप ही समझिए कि यह वर वर्ग है, इधर जाएगा तो वर्गमूल में हो जाएगा, तो यक्स प्लस एक बटे यक्स बराबर यह वर्ग उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, वर्गमूल में हो जाएगा, तो ये हो जाएगा यक्स प्लस एक बटे यक्स। अब जीरो का वर्गमूल जीरो ही होता है। अब यहाँ से स्टूडेंट हम किसका वैल्यू निकालते हैं, <clears throat> हाँ यहाँ दोनों होगा जी, एक बटे दो ना है, ये भी एक बटे दो है, सॉरी इसको एक बटे दो लिख लीजिएगा। अब देखिए यक्स बराबर प्लस एक बटे दो उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस एक बटे दो हो जाएगा, ठीक है। तो यह जो यक्स बराबर माइनस एक बटे दो आएगा, यही क्या होगा, दी गई समीकरण का हल है, ठीक है। तो हम लोग लिखेंगे माइनस एक बटा दो दी गई समीकरण का हल है, दी गई समीकरण का हल है, ठीक है, दी गई समीकरण का क्या है, हल है स्टूडेंट, ठीक है। यह दो है, इसको स्पष्ट लिख लीजिएगा, ये दो है, ठीक है। चलिए तो देखिए बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये क्वेश्चन गुणनखंड दिया, दिया था कि इसको समीकरण को हल करने की गुणनखंड विधि से, तो कितना अच्छा से हम लोग ने इसे सॉल्व कर दिया। चलिए student very most important question था, उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। चलिए हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर तीसरे की ओर। चलिए स्टूडेंट देखिए क्वेश्चन नंबर तीसरा आपकी स्क्रीन पे आ गया, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए इस क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं कि यदि द्विघात समीकरण यक्स स्क्वायर प्लस तीन यक्स माइनस पी बराबर जीरो का एक मूल आपको दे रखा है, दो है, तो पी का मान ज्ञात करने के लिए बोला, बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए बताता हूँ आपको कि इसे किस प्रकार आप सॉल्यूशन करेंगे बहुत ही अच्छे ढंग से। देखिए लिखने का तरीका भी होना चाहिए, एग्जामिनर आपका लिखने का तरीका देखता है, अगर लिखने का तरीका आपका सेटिस्फाइड हो रहा है उसको तुरंत नंबर देगा। ये नहीं कि सवाल पढ़े तो अब लगाना चालू कर दें तो मतलब उतना नंबर आपको मार्क्स वो नहीं देगा, वो जानेगा कि मतलब उल्टा सीधा आप लगाएं। लिखने का फॉर्मेट देख के वो जान जाता है कि लड़का पढ़ा हुआ अच्छे कि नहीं। तो देखिए लिखने का फॉर्मेट आपको बताता हूँ। जैसे आपने एक क्वेश्चन पढ़ लिया तो लिखेंगे आप यहाँ पे, चूंकि देखिए द्विघात समीकरण दिया तो लिखना पड़ेगा आपको कि द्विघात समीकरण द्विघात समीकरण। अब द्विघात समीकरण क्या है आपके पास कि यक्स स्क्वायर प्लस तीन यक्स माइनस पी बराबर ज़ीरो का एक मूल दे रखा है आपको, का एक मूल क्या है, दो है, ठीक है, लिखना पड़ता है। द्विघात समीकरण इतना का एक मूल दो है, इसलिए हम क्या करेंगे कि यक्स बराबर दो द्विघात समीकरण में रखने पर, क्योंकि एक मूल तब दो है तो यक्स बराबर दो रखेंगे तो पी का वैल्यू निकल जाएगा, तो यक्स बराबर दो द्विघात समीकरण, द्विघात समीकरण में रखने पे, अब जो यक्स बराबर दो है द्विघात समीकरण में रखने पर, तो द्विघात समीकरण का आपके पास है यक्स स्क्वायर प्लस तीन यक्स माइनस पी बराबर जीरो है। अब यक्स बराबर दो रख दीजिए तो यहाँ यक्स आ गया, तो यहाँ पे दो हो जाएगा, तो दो का स्क्वायर और प्लस तीन गुणे यक्स आ गया तो दो माइनस पी बराबर क्या हो जाएगा जीरो। अभी दो कवर करेंगे तो आ जाएगा चार और तीन दूनी के छः माइनस पी बराबर जीरो, छः चार दस माइनस पी बराबर जीरो। अब देखिए दस माइनस पी उधर जाएगा तो प्लस पी, तो पी बराबर क्या आ गया दस आ गया, तो पी बराबर दस। यही तो वैल्यू हमसे पूछा था कि पी का वैल्यू ज्ञात कीजिए, तो पी का वैल्यू दस आ गया। तो देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है या बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है, ये आंसर आपका आ गया। तो देखिए बहुत ही अच्छे ढंग से मैंने छोटे ही शब्दों में बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन इसको कर दिया, ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीसरे को। तो उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन नंबर तीसरा आपको नो डाउट होगा, क्वेश्चन नंबर तीसरा आपको समझ में भी आ गया होगा स्टूडेंट, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा क्लियर हो गया, तो हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर चौथे की ओर। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौथा आपकी स्क्रीन पे आ गया, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एनसीईआरटी एग्जाम्पल का क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आप जाके देख सकते हैं, बहुत ही बार पूछा गया, बहुत बार इस क्वेश्चन को मैं देखता हूँ कि एक संख्या और उसके व्युत्क्रमों का योग जो फल है चार सौ एक बटा चार है, तो संख्या ज्ञात कीजिए। एक संख्या है और उसके व्युत्क्रमों का योगफल जो है चार सौ एक बटा चार है, तो संख्या ज्ञात करने के लिए बोला। देखिए बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखिए इसे किस प्रकार इसका हल करेंगे हम लोग, बहुत ही सिंपल तरीके के, ठीक है। तो वो संख्या तो हमको मालूम नहीं कि वो संख्या कौन सी है और उसका व्युत्क्रम कौन सा है कि उसको जोड़ूँ तो एक चार से एक बटा चार होगा, ठीक है, मानना पड़ेगा। तो हम लिखेंगे कि माना संख्या, माना संख्या यक्स है, उस संख्या को क्या मान लें कि यक्स, जो नहीं मालूम रहता उसको यक्स ही ना माना जाता है, तो माना संख्या यक्स है। और तब, तब यक्स हमको मालूम चल गया, तब यक्स संख्या का व्युत्क्रम क्या होगा, तब यक्स संख्या का व्युत्क्रम आप ही बताइए, व्युत्क्रम मतलब उल्टा, तो यक्स संख्या का व्युत्क्रम क्या हो जाएगा, एक बटे यक्स हो जाएगा, ठीक है, इसका उल्टा यही तो होगा। चलिए अब कह रहा प्रश्न अनुसार कि अब उस संख्या भी मालूम चल गया, उसका व्युत्क्रम भी मालूम चल गया, उन दोनों को जोड़ने पर चार से एक बटा चार हो रहा है, तो यक्स और प्लस एक बटा यक्स इस दोनों को जोड़ेंगे तो वो कितना आएगा, चार से एक बटा चार आएगा, ठीक है। अब इसे हल कर लेते हैं, तो स्टूडेंट इसे हल करेंगे तो क्या हो जाएगा, यक्स में यक्स गुणा हो जाएगा तो यक्स स्क्वायर प्लस एक बटे यक्स हो जाएगा, अब बराबर चार चौको सोलह एक सत्रह बटे चार हो जाएगा। अब सिंपली करना गुणा कर दीजिए, इसका गुणा इसमें करेंगे तो हो जाएगा चार यक्स स्क्वायर प्लस चार एकम चार, अब बराबर इसका गुणा करेंगे तो हो जाएगा सत्रह यक्स हो जाएगा। और सिंपल करना है अब यहाँ से कि चार यक्स स्क्वायर प्लस सत्रह एक्स इधर आएगा तो माइनस सत्रह यक्स और प्लस चार इधर रहेगा, इधर बराबर जीरो बच गया। अब सिंपली इसको गुणनखंड बन गया, हल करना है तो इसका गुणा इसमें करेंगे तो चार चौको सोलह यक्स स्क्वायर, गुणा करने पर सोलह एक्स आए और <clears throat> स्टोन जोड़ने पर कितना आ जाए, सत्रह आ जाए, ठीक है।
अब देखिए इसको करना क्या है, तो सोलह एकम सोलह, ये तो लग रहा है, सोलह में एक गुणा करेंगे तो सोलह आ जाएगा, सोलह में जोड़ेंगे तो सत्रह आ जाएगा, तब यहाँ पर लिख दीजिएगा चार एक्स स्क्वायर माइनस सोलह एक्स माइनस यक्स और प्लस चार। अब कहेंगे कि ये क्या लिख दिए, तो सोलह यक्स में यक्स को गुणा करेंगे तो सोलह एक्स स्क्वायर आ जाएगा, और माइनस सोलह एक्स माइनस एक्स जोड़ेंगे तो माइनस सत्रह एक्स भी आ गया, तो मतलब सही ना है, बिल्कुल सही है। अब यहाँ पेयर बना लीजिए, इसका जोड़ा इसके साथ, इसका जोड़ा इसके साथ, यहाँ पे आप चार एक्स कॉमन ले लेंगे तो यहाँ बचेगा एक्स माइनस, यहाँ बचेगा चार चौको सोलह चार, अब माइनस यहाँ पे कुछ नहीं तो एक कॉमन लेंगे तो हो जाएगा एक्स, और माइनस गुणा इस प्लस में होगा तो हो जाएगा माइनस, यहाँ पे हो जाएगा चार बराबर जीरो। इसमें भी एक्स माइनस चार आ गया, इसमें भी एक्स माइनस चार आ गया, तो एक्स माइनस चार यहाँ पे कॉमन ले लेंगे और एक में बच जाएगा चार एक्स माइनस एक बराबर जीरो। अब सिंपली तब इतना आ गया था, हम क्या करेंगे यहाँ पे एक्स माइनस चार बराबर एक बार जीरो कर देंगे और एक बार चार एक्स माइनस एक बराबर जीरो कर देंगे, तो यहाँ एक्स बराबर क्या आ जाएगा चार आ जाएगा, यहाँ से चार एक्स बराबर माइनस एक उधर जाएगा तो प्लस एक, और एक्स बराबर एक बटे चार आ जाएगा। तो देखिए एक्स का दो मान आ रहा है, एक चार आ रहा है और एक एक बटे चार आ रहा है, ठीक है। तो अभीष्ट संख्या जो कह रहा है कि वो संख्या ज्ञात कीजिए, तो अभीष्ट संख्या लिखेंगे, अतः यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा होगा आप लोगों को, अब दिखाई दे रहा होगा, अतः अभीष्ट संख्या चार व एक बटे चार हो जाएगी, ठीक है। ये इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा स्टूडेंट। तो जैसा कि देख पा रहे हैं बहुत ही ज़्यादा मोस्ट ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको मैंने बहुत अच्छे ढंग से आपको बता दिया। उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे स्टूडेंट, नो डाउट आपको होगा इस क्वेश्चन में, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर चौथा क्लियर हो गया स्टूडेंट। हम चलिए स्टूडेंट ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा स्टूडेंट अच्छे ढंग से, तो हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और क्वेश्चन नंबर पाँचवें की ओर, उसको देखेंगे। चलिए स्टूडेंट देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच आपकी स्क्रीन पे आ गया, जो कि बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कह रहा है कि दो संख्याओं का अंतर दो है तथा उनके वर्गों का योग जो है चौंतीस है, संख्याएं ज्ञात कीजिए। देखिए बहुत ही ज़्यादा मोस्ट प्रश्न है, एनसीईआरटी का एग्जाम्पल या प्रश्न है स्टूडेंट। देखिए किस प्रकार इसे सोल्यूशन करेंगे, बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो देखिए करना ये चीज़ है, कह रहा है कि दो संख्याओं का अंतर दो है तथा उनके वर्गों का योग चौंतीस है, संख्याएं ज्ञात कीजिए। अच्छा आपको संख्या मालूम है क्या हो कि दो संख्या कौन सी है जिसका अंतर दो है? वो दो, दोनों संख्या ही हमको मालूम नहीं है, तो दो संख्या हमको मालूम नहीं होती तो मानना पड़ता है स्टूडेंट। तो हम लोग लिखेंगे माना संख्याएं, माना संख्याएं क्रमशः, मानना पड़ेगा कि माना संख्याएं क्रमशः क्या यक्स और वाई है, माना संख्याएं क्रमशः यक्स और वाई है। अब जाहिर सी बात है कि दो संख्या है तो दो संख्याओं में से एक संख्या तो हंड्रेड परसेंट बड़ी होगी, तभी तो बड़ी में से छोटी घटाएंगे तो अंतर मालूम चलेगा। तो अब लिखेंगे जहाँ यक्स जो है वो वाई से क्या है बड़ी है, मतलब कि यक्स बड़ी और वाई छोटी है, ठीक है। तब यक्स बड़ी वाई छोटी है तो यहाँ पे हम लोग देखिए दिया है, क्या दिया है आगे इस क्वेश्चन में हमको दे रखा है कि दिया है दोनों संख्याओं का अंतर दो, दिया है कि नहीं, दोनों संख्याओं का अंतर, दोनों संख्याओं का अंतर दोनों संख्याओं का अंतर कितना दे रखा है, दो दे रखा है। तो हम लोग क्या लिखेंगे कि बड़ी में से अगर छोटी को हटाएंगे तभी तो अंतर मालूम चलेगा। तो एक्स माइनस वाई बराबर दो, इसे समीकरण एक मान लीजिए, सिंपल सी बात। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ और दिया है, तथा लिखा है कि दोनों संख्याओं, तथा दोनों संख्याओं दिया है, तथा दोनों संख्याओं के वर्गों का योग, दोनों संख्याओं के वर्गों का योग जिस प्रकार मैं बता रहा हूँ उसी ढंग से आपको एग्जाम में लिखना है। योग कितना दे रखा है, चौंतीस दे रखा है। इसका मतलब कि एक संख्या यक्स है तो इसका स्क्वायर कर दीजिए, एक संख्या वाई है तो इसका स्क्वायर कर दीजिए, दोनों को जोड़ दीजिए। जोड़ने के बाद कितना आना चाहिए, चौंतीस आना चाहिए। ये फॉर्मेट बन गया या समीकरण दूसरा बन गया, ठीक है। अब देखिए, अच्छा ये समीकरण पहला से देखिए कुछ वैल्यू निकल रहा है। समीकरण पहला से, समीकरण पहला क्या आपको दे रखा है, ये तो दे रखा है कि यक्स माइनस वाई बराबर दो रखा दे रखा है, ठीक है। आप ये बताइए कि यक्स प्लस दो इधर आएगा तो माइनस दो बराबर माइनस वाई उधर जाएगा तो प्लस वाई, ठीक है ना। हमको ये मालूम चल गया कि वाई बराबर क्या आ गया, यक्स माइनस दो आ गया। तो वाई बराबर यक्स माइनस दो आ गया स्टूडेंट, तो हम लोग क्या लिखेंगे, <clears throat> वाई बराबर यक्स माइनस दो का मान, वाई बराबर एक्स माइनस दो का मान समीकरण किस में रख देंगे, समीकरण दूसरे में रखने पे, समीकरण दूसरे में रखने पे। अब समीकरण दूसरा में रखना पड़ेगा, तो समीकरण दूसरा क्या है आपका कि x square plus y square बराबर थर्टी फोर, यही तो दिया है। चलिए रखते हैं। तो देखिए यक्स स्क्वायर को तो यक्स स्क्वायर आ जाएगा, वाई, वाई की जगह हमें क्या लिखना पड़ेगा, यक्स माइनस दो का होल स्क्वायर लिखना पड़ेगा, क्योंकि वाई की वैल्यू एक्स माइनस दो है, इसका स्क्वायर कर देंगे बराबर चौंतीस आ गया स्टूडेंट, ठीक है। अब सिंपली आपको करना ही चाहिए कि x square plus a, a minus b का होल स्क्वायर होगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर फार्मूला होता है कि a square plus b square minus two a b, ये होता है। तो हम लिखेंगे यक्स स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर मतलब दो का स्क्वायर चार और माइनस टू ए क्या यहाँ पे यक्स और बी क्या यहाँ पे दो बराबर थर्टी फोर आ गया, ठीक है। अब सिंपली करना इसको यह चीज़ है कि x square plus x square और प्लस चार माइनस दो दूनी के चार यक्स बराबर थर्टी फोर आ गया। अब सिंपली करना है कि यक्स स्क्वायर में यक्स स्क्वायर जोड़ेंगे तो हो जाएगा दो यक्स स्क्वायर, ठीक है स्टूडेंट, और प्लस चार माइनस चौ माइनस चार यक्स और प्लस चौंतीस इधर आएगा तो माइनस चौंतीस बराबर बच गया जीरो। अब सिंपली आप ही बताइए हो जाएगा दो यक्स स्क्वायर माइनस चार यक्स को इधर कर दीजिए, ठीक है, और माइनस थर्टी फोर और प्लस फोर तो ये हो जाएगा माइनस थर्टी बराबर जीरो हो जाएगा स्टूडेंट, ठीक है। अब सिंपली आपको ये करना है कि यहाँ दो कॉमन ले सकते हैं तो हो जाएगा यक्स स्क्वायर माइनस दो दूनी के चार यक्स और माइनस यहाँ से पंद्रह हो जाएगा बराबर जीरो। अब ये दो गुणा में इधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा, तो हो जाएगा यक्स स्क्वायर माइनस दो यक्स माइनस पंद्रह बराबर जीरो। अब ये फॉर्मेट बन गया। अब इसका हमें निकालना पड़ेगा गुणनखंड की यक्स स्क्वायर माइनस दो यक्स माइनस पंद्रह बराबर जीरो स्टूडेंट, ठीक है। अब देखिए कह रहा है कि गुणा करने पे पंद्रह आना चाहिए, घटाने पे दो एक्स, तो पाँच तीन पंद्रह, ये तो फॉर्मेट बन रहा है। तो लिख देंगे यक्स स्क्वायर माइनस पाँच यक्स और प्लस दो यक्स और तीन, या ना तीन एक्स और माइनस पंद्रह बराबर जीरो, क्योंकि पाँच एक्स और तीन एक्स जोड़ेंगे तो पंद्रह एक्स स्क्वायर और माइनस पाँच एक्स में से तीन एक्स घटाएंगे तो माइनस दो एक्स भी आ जाएगा, मतलब बिल्कुल सही है। जोड़ा बना लेंगे तो यहाँ से एक्स कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस कितना बच जाएगा पाँच और प्लस यहाँ तीन कॉमन लेंगे तो एक्स और माइनस पाँच बराबर जीरो, इसमें भी एक्स माइनस पाँच इसमें भी एक्स माइनस पाँच कॉमन ले लीजिए तो हो जाएगा एक्स माइनस पाँच एक में एट हो जाएगा एक्स प्लस तीन बराबर जीरो। अब करना क्या है, एक्स माइनस पाँच बराबर एक ठे जीरो कर दीजिए, एक ठे एक्स प्लस तीन बराबर जीरो कर दीजिए, तो एक्स बराबर यहाँ से पाँच निकल जाएगा और यहाँ से एक्स बराबर क्या निकल जाएगा माइनस तीन निकल जाएगा। अब देखिए स्टूडेंट हमसे पूछा क्या था कि संख्याएँ ज्ञात कीजिए स्टूडेंट, ठीक है, हमसे क्या पूछा रहा था स्टूडेंट कि संख्याएं ज्ञात कीजिए। अब देखिए स्टूडेंट हमसे पूछा ये चीज़ कि संख्याएं ज्ञात करने के लिए देखिए संख्याएं किस प्रकार, संख्याएं किस प्रकार ज्ञात होगा, तो देखिए x बराबर यहाँ पे तो पाँच आ गया और x बराबर माइनस तीन था, हम जैसा जानते हैं कि x बराबर माइनस तीन तो नहीं लेंगे क्योंकि ऋणात्मक है, x बराबर पाँच ही लेंगे। हम संख्या क्या माने थे, तब x बराबर पाँच, एक तो x बराबर पाँच आ ही गया और एक समीकरण माने थे कि y बराबर क्या था x माइनस दो, ये यह समीकरण यहाँ प्राप्त हुआ तुमको, यहाँ x की वैल्यू रख देंगे तो y बराबर x की पाँच माइनस दो, तो y बराबर कितना आ जाएगा तीन आ जाएगा, तो x बराबर पाँच आ गया y बराबर तीन, मतलब पाँच और तीन ये दो संख्याएँ आ गए, ठीक है। तो इस प्रकार इसका सोल्यूशन होगा स्टूडेंट। बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट यह प्रश्न है और बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन नंबर पाँचवा आपको समझ में आ गया होगा स्टूडेंट। तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए स्टूडेंट। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में।